इस वीडियो में करेंगे एक्सरसाइज 13.1 क्वेश्चन 2। A vessel is in the form of a hollow hemisphere mounted by a hollow cylinder. यहां पे क्या कहा है, एक वेसल है जो किस फॉर्म में दे रखा है हमें, नीचे से तो हमारा होलो हेमिस्फेयर है, मतलब खाली हेमिस्फेयर, और उसके ऊपर होलो सिलेंडर को रख दिया गया है। The diameter of the hemisphere is 14 centimetre. अगर जो हमारे पास हेमिस्फेयर है उसका डायमीटर 14 सेंटीमीटर है and total height of the vessel is 13 centimetre, और पूरे वेसल की हाइट 13 सेंटीमीटर है। Find the inner surface area of the vessel. तो इस वेसल का इनर Surface Area आपको फाइंड आउट करना है, ठीक है। अब देखो यहां पे हमें क्या दे रखा है, हमें डायमीटर दे रखा है हेमिस्फेयर का, उसी से चलेंगे हम। Diameter of hemisphere, hemisphere equal to 14 centimetre. अब डायमीटर अगर आपके पास है और रेडियस फाइंड आउट करना है तो रेडियस क्या होगा आपके पास, radius of hemisphere equal to diameter by 2। Diameter की वैल्यू है 14 बाई 2 करेंगे, 2 से कट किया तो आ गया मेरे पास 7 सेंटीमीटर। इसका मतलब जो हाइट है हमारी हेमिस्फेयर की वो कितने सेंटीमीटर है, 7 सेंटीमीटर, और टोटल वेसल की हाइट 13 सेंटीमीटर है। तो हमारा जो होलो सिलेंडर है उसकी हाइट कितनी हो गई हमारे पास, वो हो गई 6 सेंटीमीटर। सारी वैल्यूज आपके पास आ चुकी, तो यहां पे लिखेंगे अब हम हाइट ऑफ सिलेंडर क्या होगी, 13 माइनस 7 इक्वल टू 6 सेंटीमीटर। सारी डायमेंशंस हमारे पास हैं। अब फॉर्मूला लिखते हैं इसका, inner surface area of vessel किसके इक्वल होगा, ध्यान से देखो। हमें क्या करना है, inner surface area of cylinder में inner surface area of hemisphere दोनों का क्या कर देना है, ऐड कर देना है। तो रिजल्टिंग हमारे पास वेसल का इनर Surface Area आ जाएगा। तो यहां पे क्या लिखेंगे हम, inner surface area of, inner surface area of hemisphere, hemisphere और प्लस क्या कर देंगे, inner surface area of cylinder. Formula लगा देते हैं दोनों का। तो क्या होगा, inner surface area of hemisphere 2 pi r square और प्लस क्या हो जाएगा, inner surface area of cylinder क्या होगा, 2 पाई आर एच। अब वैल्यू पुट करते हैं यहां पे, दोनों में से कॉमन क्या आ गया, 2 पाई आर, अंदर क्या बच गया, आर प्लस एच, वैल्यू देखो टू मल्टीप्लाई पाई की वैल्यू यहाँ पे क्वेश्चन में कुछ भी गिवन नहीं है तो 22 बाई सेवन यूज कर लेंगे। मल्टीप्लाई रेडियस कितना है हमारा सेवन, यहाँ पे फाइंड आउट किया था, इंटू सेवन प्लस एच की वैल्यू क्या है हमारे पास यहाँ पे सिक्स, मतलब हाइट ऑफ द सिलेंडर। तो यहाँ पे वैल्यू क्या आ गई मेरे पास, two multiply twenty two by seven multiply seven multiply seven plus six क्या हो गया थर्टीन, सेवन से सेवन कैंसिल, तो ट्वेंटी टू टू जा फोर्टी फोर मल्टीप्लाई थर्टीन, फोर्टी फोर की और थर्टीन की मल्टीप्लाई करेंगे तो फाइव सेवेंटी टू सेंटीमीटर, यहां पे क्या निकालना है एरिया, तो सेंटीमीटर स्क्वायर। ये आ गया मेरे पास inner surface area of the vessel. Channel को सब्सक्राइब करना आने वाली वीडियोज की नोटिफिकेशंस के लिए।